नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से आपके अपने YouTube channel talk with Hemraj में। तो दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं IBPS RRB 10 का फॉर्म भरने के लिए आप डॉक्यूमेंट्स को कैसे रिवाइज कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले हम इसकी शॉर्ट नोटिफिकेशन देख लेते हैं कि इसकी नोटिफिकेशन में क्या बोला गया है। तो जैसे यहाँ फोटोग्राफ का जो साइज मांगा गया है दोस्तों, तो 4.5 सेंटीमीटर विड्थ होनी चाहिए और हाइट जो है तो 3.5 सेंटीमीटर होनी चाहिए। यहाँ पिक्सल जो मांगा गया है तो 200 इंटू दो सौ तीस मांगा गया है और फाइल का जो साइज है तो 20 के बी से 50 के बी होना बहुत ज़रूरी है। ओके, अब हम यहाँ पास फाइन की बात कर लें तो फाइन का जो डायमेंशन मांगा गया है तो 140 इंटू साठ पिक्सल मांगा गया है और साइज 10 से 20 के बी मांगा गया है। आपको व्हाइट पेपर में ब्लैक पेन से साइन करना है। ओके, और कैपिटल लेटर में साइन नहीं अलाउ होगा। ओके, अब हम बात कर लेते हैं लेफ्ट थंब इम्प्रेशन की। तो फाइल जो होना चाहिए जेपीजी फॉर्मेट में होना चाहिए और यहाँ जो है पिक्सल तो 240 इंटू दो सौ चालीस होना चाहिए। 200 DPI यहाँ मांगा गया है और फाइल का जो साइज है तो 20 से 50 के बी मांगा गया है। ओके, अब हम हैंड रिटर्न डिक्लेरेशन की बात कर लें तो यहाँ पास जो डायमेंशन मांगा गया है तो 800 इंटू चार सौ पिक्सल मांगा गया है, 200 DPI मांगा गया है और फाइल का जो साइज होना चाहिए तो 50 से 100 के बी के बीच मांगा गया है। ओके, तो चलिए अब जहाँ आपके डॉक्यूमेंट्स हैं तो आपको वहाँ पर चले जाना है। तो दोस्तों यदि आपके पास स्कैनर है तो स्कैन करके आप इमेज को अपने पीसी में सेंड कर लीजिए। ओके, यदि आपके पास स्कैनर नहीं है तो आप मोबाइल से इन सभी डॉक्यूमेंट्स को क्लिक करके अपने पीसी में सेंड कर लीजिए। ओके, तो सबसे पहले हम यहाँ पास फ़ोटो को रिसाइज करेंगे। तो देखिए फ़ोटो का जो साइज है तो 20 एमबी के करीब है। तो अब हम फ़ोटो को रिसाइज करेंगे। तो फ़ोटो में एक सिंपल सा क्लिक कर दीजिए, ओपन जो ऑप्शन आपको दिखाई दे रहा है इसमें क्लिक कर दीजिए और पेंट वाले ऑप्शन में आपको चले जाना है। अब यहाँ से इसको जूम आउट कर लीजिए इस कोने में जाकर और इसको थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन कर लीजिए। ओके, अब हमें इसको क्रॉप करने की ज़रूरत है तो अब हम सिलेक्ट वाले ऑप्शन में जाएंगे, रेक्टेंगुलर सिलेक्शन में क्लिक करेंगे और जितना आपको भाग चाहिए यहाँ से उतना क्रॉप कर लीजिए और यहाँ इसको क्रॉप वाले ऑप्शन में क्लिक कर देना है तो क्रॉप हो जाएगी। ओके, अब हमें रिसाइज करना है तो रिसाइज वाले ऑप्शन में क्लिक करेंगे, पिक्सल में क्लिक करेंगे, मेंटेन एस्पेक्ट रेशियो में को अनचेक करेंगे और हॉरिजॉन्टल में आपको भरना है 200 और वर्टिकल में भरना है 230 और ओके बटन पे क्लिक कर दीजिए। कंट्रोल प्लस एफ दबा दीजिए, आपकी इमेज जो है तो सेव हो जाएगी। ओके, अब हम इसको कट करके देख लेते हैं। तो ये देखिए हमारी जो इमेज का साइज है तो बीस दशमलव आठ मतलब कि इक्कीस के बी है। ओके, यदि आपकी इमेज का साइज पंद्रह या सोलह के बी आता है तो आपको वीडियो को लास्ट तक देखना है, क्योंकि मैं लास्ट में बताऊंगा कि आप कैसे के बी को सेट कर सकते हैं। बीस से पचास के बी के बीच आप कैसे सेट कर सकते हैं। ओके, तो अब हम यहाँ पास फाइन को रिसाइज करेंगे तो सिंपल सा फाइन में क्लिक करेंगे और यहाँ ओपन में जाएंगे और यहाँ थोड़ा माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस पिक्चर में जाएंगे हम। और यदि आपकी इमेज धुंधली है तो इसको ऑटो करेक्ट हम कर लेंगे और कंट्रोल प्लस यस यहाँ दबा देंगे और यहाँ से कट कर दीजिए। अब हम इसको फिर से इमेज में क्लिक करेंगे, ओपन में जाएंगे और पेंट में आपको चले जाना है। यहाँ से इसको जूम आउट कर लेना है और अब हमें क्रॉप करने की ज़रूरत है तो अब हम सिलेक्ट वाले ऑप्शन में क्लिक करेंगे, रेक्टेंगुलर सिलेक्शन में जाएंगे और यहाँ से इसको थोड़ा सा क्रॉप कर लेंगे और क्रॉप वाले बटन में क्लिक कर देंगे। अब हमें रिसाइज करना है तो रिसाइज में क्लिक करेंगे, पिक्सल में क्लिक करेंगे, मेंटेन एस्पेक्ट रेशियो को अनचेक करेंगे और आपको यहाँ पास भरना है एक सौ चालीस और यहाँ भरना है आपको साठ, एक सौ चालीस इंटू साठ आपको भरना है और ओके बटन पे क्लिक कर दीजिए, कंट्रोल प्लस एफ दबा दीजिए तो आपकी ये जो सिग्नेचर है तो रिसाइज हो जाएगा। अब देखिए हमारे जो फाइन का साइज है तो ग्यारह के बी बचा है। ओके, तो आप इसको जाकर सिंपल सा अपलोड कर सकते हैं कुछ इस प्रकार। ठीक है, यदि आपके फ़ाइन का भी साइज कम आता है तो वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा, मैं लास्ट में ज़रूर बताया हूं कि आप कैसे इसको दस से बीस के बी के बीच में ला सकते हैं। अब हम हैंड रिटन डिक्लेरेशन को रिसाइज कर लेते हैं। तो सिंपल सा आपको हैंड रिटन डिक्लेरेशन की इमेज में क्लिक करना है, ओपन वाला जो ऑप्शन आपको दिखाई दे रहा है इसमें क्लिक करना है, पेंट में चले जाना है आपको सीधे। यहाँ से कोने में आप जाकर इसको जूम आउट कर लीजिए और अब हमें रोटेट करने की ज़रूरत है तो अब हम यहाँ जाकर रोटेट इसको कर लेते हैं। सिलेक्ट वाले ऑप्शन में जाएंगे और रेक्टेंगुलर सिलेक्शन में क्लिक कर लेंगे। अब हमें यहाँ से क्रॉप करने की ज़रूरत है तो क्रॉप किए लेते हैं और यहाँ से क्रॉप वाला जो ऑप्शन है इसमें क्लिक कर देंगे। अब हमें रिसाइज करने की ज़रूरत है तो रिसाइज करेंगे, पिक्सल में क्लिक करेंगे, मेंटेन एस्पेक्ट रेशियो को अनचेक करेंगे। यहाँ पर आपको भरना है हॉरिजॉन्टल में आठ सौ और वर्टिकल में आपको भरना है चार सौ और ओके बटन पे क्लिक कर देना है और कंट्रोल प्लस एफ दबा दीजिए, आपका जो ये हैंड रिटन डिक्लेरेशन है रिफाइज हो जाएगा। ओके, तो ये देखिए हमारे जो हैंड रिटन डिक्लेरेशन का जो साइज है तो निन्यानवे के बी बचा है। ओके, तो आप इसको जाकर सिंपल सा अपलोड कर दीजिए। लेकिन यहाँ पास हम डीपीआई देख लेते हैं कि इसकी डीपीआई कितनी है। तो अब हमें यहाँ पास इसमें क्लिक करेंगे इमेज में, हैंड रिटन डिक्लेरेशन की प्रॉपर्टी में जाएंगे, डिटेल्स में जाएंगे और यहाँ से हम डीपीआई देख लेते हैं। तो ये डीपीआई देखिए बहुत कम है, बहत्तर डीपीआई, और चाहिए कितना, दो सौ डीपीआई हमें चाहिए। ये देखिए इसकी नोटिफिकेशन में लिखा है कि दो सौ डीपीआई चाहिए। ओके, तो अब हम यहाँ डीपीआई फिट किए लेते हैं इस इमेज की। तो फिर आपको डीपीआई फिटिंग करने के लिए गूगल क्रोम में जाना होगा और वहाँ पर सर्च मारना होगा डीपीआई कन्वर्टर। जो फर्स्ट वेबसाइट ओपन होगी आपको उसमें क्लिक कर देना है और यहाँ पर फिर आपको दो सौ में फिट कर देना है और चूज इमेज में क्लिक कर देना है। अब हमें यहाँ पर हैंड रिटन डिक्लेरेशन की डीपीआई फिट करना है तो इसकी इमेज में हम क्लिक करेंगे, ओपन में जाएंगे और यहाँ से ओपन हो जाएगी। ओके, अब यहाँ पर जो इमेज अपने आप डाउनलोड हो जाएगी उसके पीछे जो है तो दो सौ लिखा होगा, ठीक है, मतलब कि दो सौ डी पी I fit हो गई है। तो यहाँ पर हम इसकी प्रॉपर्टी में चले जाते हैं, इसको चेक कर लेते हैं, डिटेल्स में जाएंगे और यहाँ पे इसकी दो सौ डी पी I fit है। हमारा पिक्सल भी ठीक है, लेकिन यदि यदि के बी कम या ज़्यादा आता है तो आप वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा, मैं वीडियो के लास्ट में ज़रूर बताया हूँ। ओके, अब हम यहाँ लेफ्ट थंब इम्प्रेशन को रिवाइज कर लेते हैं। तो रिवाइज करने के लिए सिंपल सा हम इमेज में क्लिक करेंगे, ओपन में जाएंगे और माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस पिक्चर में पहले हम इसको खोल लेते हैं। ऑटो करेक्ट यहाँ से कर लीजिए और कंट्रोल प्लस एफ दबा दीजिए और यहाँ से इसको कट कर दीजिए। फिर से आपको इमेज में क्लिक करना है और ओपन में जाना है, पेंट में आपको चले जाना है। यहाँ से आपको जाकर इसको जूम आउट कर लेना है कोने में जाकर। अब हमें यहाँ क्रॉप करने की ज़रूरत है तो अब हम सिलेक्ट वाले ऑप्शन में जाएंगे, रेक्टेंगुलर सिलेक्शन क्लिक करेंगे और जितना भाग हमें यहाँ से चाहिए हम क्रॉप कर लेंगे और क्रॉप बटन पे क्लिक कर देंगे। अब हम रिसाइज कर लेते हैं तो पिक्सल में क्लिक करेंगे, मेंटेन एस्पेक्ट रेशियो को अनचेक करेंगे। यहाँ आपको भरना है दो सौ चालीस और वर्टिकल में भी आपको भरना है दो सौ चालीस, दो सौ चालीस और ओके बटन पे क्लिक कर दीजिए और कंट्रोल प्लस एफ दबा दीजिए, आपकी इमेज जो है तो सेव हो जाएगी। तो ये देखिए इसका जो साइज है तो इक्कीस दशमलव दो के बी बचा है।
यदि के बी कम या ज़्यादा आता है तो वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा, वीडियो में लास्ट में बताया गया है।
अब यदि आपके left thumb impression, photo, sign या हैंड रिटन डिक्लेरेशन का साइज बहुत ही कम आ जाता है तब उस स्थिति में आपको क्या करना है, आपको गूगल क्रोम में जाना है और सर्च मारना है के बी इंक्रीजर। और जो फर्स्ट वेबसाइट यहाँ ओपन होगी आपको इसमें सिंपल सा क्लिक कर देना है। अब यहाँ से जिसका भी साइज कम हुआ है आपको यहाँ पर से सिलेक्ट कर लेना है।
जैसे मान लीजिए मेरी फ़ोटो का साइज़ जो है तो बहुत ही कम आ गया है, तो मैं फ़ोटो को यहाँ पर से सिलेक्ट करूँगा और ओपन कर दूँगा। ठीक है, अब यहाँ पर देखिए इसका इमेज का हमारी जो फ़ोटो का जो साइज़ है तो इक्कीस दशमलव तीन के बी है। ठीक है, अब ये बहुत कम है तो हम इसको बढ़ाना चाहते हैं तो यहाँ से सिंपल सा आप बढ़ा सकते हैं। देख लीजिए यहाँ पास सत्ताईस के बी हो गया, यहाँ बत्तीस के बी हो गया। तो कुछ इस प्रकार आप यहाँ से इसको कम या ज़्यादा कर सकते हैं और सिंपल सा यहाँ डाउनलोड की बटन पे क्लिक कर देंगे तो आपकी इमेज जो है तो डाउनलोड हो जाएगी बिना पिक्सल चेंज हुए। ठीक है, तो ये देखिए बत्तीस के बी हो गई। तो कुछ इस प्रकार आप यदि आपके इमेज या किसी का भी साइज़ कम हो जाता है तो आप साइज़ बढ़ा सकते हैं। अब यदि बहुत ही ज़्यादा हो गया साइज़ तो आप उस स्थिति में क्या करेंगे, तो आपको सिंपल सा क्रोम ब्राउज़र में जाना है और यहाँ पर आपको क्रोम ब्राउज़र में सर्च मारना है। आपको सर्च मारना है कंप्रेसर इमेज, जो फर्स्ट वेबसाइट आपके सामने ओपन होगी आपको इसमें सिंपल सा क्लिक कर देना है। आपको यहाँ पर से अपलोड फाइल में क्लिक करना है और यहाँ पर से जिसका भी साइज़ कम करना चाहते हैं आप उसको यहाँ पर से सिलेक्ट करेंगे। अब आपको यहाँ पर से सेटिंग में ये जो डिब्बा दिख रहा है तो इसमें सेटिंग में क्लिक करना है। अब देखिए इसका ओरिजिनल साइज़ जो है तो बाईस के बी है, हम कम करना चाहते हैं तो सिंपल सा सात दशमलव छः के बी या इससे भी कम करना चाहते हैं तो ये देखिए चार दशमलव आठ के बी। इस तरह आप कम या ज़्यादा आप यहाँ से कर सकते हैं। ओके, और यहाँ पर से अप्लाई कर दीजिए। जब आप अप्लाई कर देंगे तो यहाँ पास ये डाउनलोड की बटन पे क्लिक कर दीजिए। ओके, और यहाँ पास से इसको सेट देख सकते हैं। तो कुछ इस प्रकार आप इसका साइज़ कम या ज़्यादा कर सकते हैं।